हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के कई जिलों में भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। कुछ जगहों पर दोस्तों गर्मी से राहत मिली है तो कुछ जगहों पर जो है आंधी तूफान की आशंका है और कई जगहों पर ओलावृष्टि और भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। तो अगर आप जो है मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते ना तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना। एक एक करके दोस्तों मध्य प्रदेश के लगभग सभी के सभी जिलों की मौसम की जानकारी जो है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। वही दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों हमें नीचे कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों अभी अभी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के कई जिलों में भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा, भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। और दोस्तों कई जगहों पर लू चल रही थी, वहां पर लू से राहत मिलने के अनुमान जो है बहुत ही ज्यादा नजर सामने आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ग्वालियर, चंबल और जबलपुर, शहडोल संभाग में भारी से भारी बारिश का अनुमान जताए जा रहे हैं। पूरी खबर बता देता हूं मैं आपको दोस्तों। अभी अभी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक जो है ना मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा और इसके आसपास बने वेदर सिस्टम के कारण मौसम का मिजाज एक बार फिर से बिगड़ गया है। और इसके तहत बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के अनेक हिस्सों में बादल छाए रहने का सिलसिला शुरू हो गया है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि ग्वालियर, चंबल संभाग में कहीं कहीं पर बरसात हो सकती है और बताया जा रहा है कि पूर्वी मध्य प्रदेश में जो है जबलपुर, शहडोल संभाग के जिलों में भारी बारिश होने का सिलसिला शुरू हो सकता है। इन इलाकों में मौसम बदल सकता है। 3 से 4 दिनों तक मौसम बिगड़ा रहने का अनुमान है। उधर बताया जा रहा है कि राजधानी भोपाल का भी अधिकतम तापमान उनचालीस पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो कि सामान्य रहा। और बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक बयालीस डिग्री सेल्सियस तापमान खंडवा, खरगोन में रिकॉर्ड किया गया है, यानी कि भारी गर्मी पड़ी है दोस्तों यहाँ पर भी। और दोस्तों बता दूं अगले 4 से 5 दिनों के दौरान भी मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा मौसम का मिजाज बदला हुआ नजर आ रहा है। उमस भरी गर्मी के बीच मध्य प्रदेश में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बिगड़ने वाला है। दरअसल बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के कई जिलों में बादल छाए रहने का सिलसिला जारी होने वाला है। इसके बीच ही दोस्तों बताया जा रहा है कि कुछ इलाकों में जो है भारी बरसात की संभावना यानी कि बारिश की संभावना जताई जा रही है। और दरअसल मौसम विभाग की माने तो कई जगहों पर भारी बारिश और बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकता है। और दोस्तों बताया जा रहा है कि इसके चलते राजधानी भोपाल सहित अधिकांश जिलों में बादल छाए रहेंगे, जबकि बताया जा रहा है कि ग्वालियर, चंबल संभाग में कहीं कहीं पर बूंदाबांदी देखने को मिलेगी। वहीं उत्तर प्रदेश और बिहार में भी एक ऊपरी हवा का चक्रवात बनने के आसार है, जिसके एक ट्रफ लाइन तैयार होगी। इसके चलते छत्तीसगढ़ की सीमा से लगे मध्य प्रदेश के जिलों में भी बूंदाबांदी देखने की संभावना। हालांकि दोस्तों बताया जा रहा है कि इस सप्ताह जो है काफी ज्यादा मध्य प्रदेश में एक बार फिर से तापमान में बढ़ोतरी भी देखने को मिलेगी, लेकिन दोस्तों उससे पहले जो है बारिश के अनुमान भी काफी ज्यादा हमें देखने को मिल सकता है लगभग पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में। जी हाँ दोस्तों, 24 घंटों में हवाओं के साथ चलने वाली है तेज बारिश। मध्य प्रदेश में एक तरफ जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि काफ़ी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। ऊपरी हवाओं का चक्रवात बनने से दोस्तों कई जगहों पर मौसम बदला है। और बताया जा रहा है कि राजधानी भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, होशंगाबाद संभाग के जिलों में बादल छाए रहने के साथ साथ तेज हवाएं चलने और भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा एक सिस्टम बन रहा है, जिसकी वजह से अगले 5 से 6 दिनों के दौरान जो है मौसम में जो है बारिश के जैसे हालात जो है देखने को मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं सबसे पहले तो हमें कमेंट करके जरूर बताना। और मैं आपको बता दूं दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है बारिश के अनुमान बने हुए हैं। और दोस्तों मध्य प्रदेश में बने वेदर सिस्टम के कारण अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से नमी की आने वाली सिलसिला शुरू हो गया है। इससे बादल छाए रहने और साथ ही पूरे के पूरे मध्य प्रदेश के ग्वालियर, चंबल, सागर, भोपाल संभाग में कहीं कहीं पर भारी बारिश होने के अनुमान जो है आसार बने हुए हैं। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि हवा का रुख दक्षिण होने से राजधानी भोपाल सहित कई मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में जो है अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी भी हुई है। और मध्य प्रदेश में कई जगहों पर जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी रिकॉर्ड की गई है, जैसे कि खजुराहो में भी। और मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों अभी दो दिनों तक इसका असर जो है काफ़ी ज़्यादा बने रहने की संभावना। और मौसम विभाग के मिली जानकारी के मुताबिक राजधानी का अधिकतम तापमान चालीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस तक दर्ज किया गया। और दोस्तों बताया जा रहा है कि अधिकतम तापमान इंदौर में भी काफ़ी ज़्यादा मुकाबले मामूली कम रहा, जबकि ग्वालियर और जबलपुर में तापमान बढ़ा है। और मध्य प्रदेश से तमिलनाडु तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है, जिसकी वजह से दोस्तों नमी मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक बताया गया है कि वर्तमान में दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश से लेकर तमिलनाडु तक एक जो है लाइन बनी हुई है, जिसकी वजह से दोस्तों जो है अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से कुछ नमी आने वाली है। इसकी वजह से बादल छाए रहने मध्य प्रदेश में फिर से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। और पश्चिम विक्षोभ जम्मू कश्मीर में मौजूद है और दक्षिण पूर्वी राजस्थान पर एक प्रेरित चक्रवाती भी बना हुआ है। इससे हवाओं का रुख एक बार से फिर बदल जाएगा। और मौसम विभाग की माने तो हवाओं का रुख दक्षिणी रहने से भोपाल सहित पूरे मध्य प्रदेश के कई जिलों में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाने वाली है। और बताया जा रहा है कि ग्वालियर, चंबल, सागर, भोपाल संभाग के जिलों में भारी से भारी बारिश होने के अनुमान है कई जिलों में। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं सबसे पहले हमें कमेंट करके जरूर बताना। और एक एक जिले की बात करें तो दोस्तों मैं आपको एक एक जिले का मौसम बता देता हूँ कि जो है खंडवा में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर अगले सात दिनों तक भारी बादल छाए रहने वाले। जी हाँ दोस्तों, बताया जा रहा है कि जो अगले सात दिनों तक सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस और चालीस और इकतालीस के करीब जो है तापमान रिकॉर्ड किया जाने वाला पूरे पूरे एक सप्ताह तक। वहीं दोस्तों बात करें यहाँ पर देवास की, तो देवास में सेम मौसमी सिस्टम बना हुआ है, भारी बादलों की आवाजाही रहेगी। दो दिनों तक दोस्तों जो है काफी ज्यादा बारिश के अनुमान बने हुए हैं और बताया जा रहा है कि दो से चार दिनों के दौरान जो है बादलों की आवाजाही काफी ज्यादा रहेगी और पूरे एक सप्ताह तक जो है सैंतीस और अड़तीस के ऊपर तापमान नहीं जाने वाला है, यानी कि गर्मी से थोड़ी बहुत राहत मिलेगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों राजगढ़ में जो है अगले दो दिनों तक काफी ज्यादा गर्मी रहेगी, उसके बाद बादल जो है भारी से भारी छाए रहने के अनुमान है। पूरे एक सप्ताह तक बादलों की आवाजाही काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। शाजापुर की बात करें दोस्तों, शाजापुर में एक सप्ताह तक जो है काफी ज्यादा बादलों की आवाजाही रहेगी और बताया जा रहा है कि शाजापुर में जो है काफी ज्यादा जगहों पर पूरे एक सप्ताह के दौरान भारी बादलों के साथ जो है छिटपुट बारिश भी हो सकती है और तापमान जो है लगभग कहीं कहीं पर चौंतीस के नीचे भी रिकॉर्ड किया जा रहा है, यानी कि गर्मी से काफी ज्यादा राहत मिली है। सीहोर की बात करें दोस्तों, सीहोर में अगले सात दिनों तक जो है चालीस के करीब तापमान रहेगा, लेकिन दोस्तों तीन दिनों तक तापमान में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं काफी ज्यादा जगहों पर मौसम साफ और सुहावना है। और दोस्तों बात करें रायसेन की, तो रायसेन में जो है अगले दो से तीन दिन के बाद जो है तापमान ऐसा बदलाव देखने को मिलेगा कि पूरे के पूरे रायसेन में जो है भारी गर्मी का प्रकोप शुरू हो जाएगा और पूरे चार से पाँच दिनों के दौरान यानी कि तीन दिन बाद जो है ना पाँच दिनों तक का तापमान बयालीस डिग्री तक जाने के अनुमान जताए जा रहे हैं। छिंदवाड़ा की बात करें दोस्तों, यहाँ पर कांस्टेंट तापमान रहने के अनुमान है और बताया जा रहा है कि छत्तीस, सैंतीस और अड़तीस के करीब जो है तापमान रिकॉर्ड किया जाने वाला है पूरे के पूरे एक सप्ताह तक।
इंदौर की बात करें दोस्तों, इंदौर में एक सप्ताह तक जो है सैंतीस और अड़तीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। कई जगहों पर भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, लेकिन मौसम में जो है काफ़ी ज़्यादा ठंडा और सुहावना मौसम जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है। और वही दोस्तों भोपाल की बात करें तो पूरे भोपाल में एक सप्ताह तक जो है छः दिनों तक चालीस के नीचे तापमान रहने के अनुमान और बारिश भी होने वाली है और तेज हवाएं भी चल रही है। लेकिन दोस्तों छः से सात दिनों के बाद जो है तापमान में फिर से बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और भारी गर्मी का सिलसिला जो है भोपाल में फिर से शुरू हो जाएगा। और कटनी मध्य प्रदेश की बात करें तो दोस्तों कटनी में भी जो है सात दिनों के दौरान जो है तीन दिन तक जो है सैंतीस और छत्तीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जाना है, लेकिन उसके बाद अचानक से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। आने वाले सोमवार को लगभग बयालीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जाने वाला है कटनी मध्य प्रदेश में। मंदसौर की बात करें दोस्तों, मंदसौर में एक सप्ताह तक मौसम जो है उतार चढ़ाव पूरा देखने को मिलेगा। दो दिन जो है गर्मी, दो दिन राहत, दो दिन बादलों की आवाजाही, ऐसा ही मौसम जो है पूरे एक सप्ताह तक मंदसौर मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों दतिया की, तो दतिया में दो दिन बादल, दो दिन बारिश, ऐसा ही पूरा एक सप्ताह तक सिलसिला जारी रहेगा। और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो है दोस्तों मध्य प्रदेश के दतिया में जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर दो दिनों तक जो है मौसम साफ रहने और बारिश की उम्मीद है, लेकिन उसके बाद जो है ना गर्मी चालीस के ऊपर जाने के अनुमान भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। फिर से दो दिन जो है गर्मी पड़ेगी, फिर दो दिन बादल छाए रहेंगे, ऐसा ही मौसम अगले दस से पंद्रह दिनों तक चलता रहेगा। बात करें दोस्तों ग्वालियर मध्य प्रदेश की, तो ग्वालियर में पाँच से छः दिनों के दौरान तापमान में उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन उसके बाद जो है तापमान में बिल्कुल भी गिरावट नहीं होगी, लगभग चालीस के ऊपर जो है तापमान रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, वही दोस्तों भिंड मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर भी जो है तापमान में काफी ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। चार दिनों तक जो है चालीस के नीचे तापमान रहेगा और बादल काफी ज्यादा छाए रहेंगे और तेज ठंडी हवाएं चलेगी। लेकिन उसके बाद जो आने वाले शनिवार रविवार को भी काफी ज्यादा तापमान में जो है गिरावट के साथ साथ जो है कई जगहों पर बारिश होने के अनुमान है, उसके बाद बढ़ोतरी होगी, जो कि दोस्तों काफी ज्यादा गर्मी का अनुमान जताए जा रहे हैं। छतरपुर में दोस्तों इस समय बारिश के जैसे हालत बने हुए हैं और बादल काफी ज्यादा छाए हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन दोस्तों चार से पांच दिन के बाद जो है बादलों के साथ साथ जो है कई जगहों पर भारी गर्मी देखने को मिलेगी। बादल जाएंगे और गर्मी आएगी, ऐसा मौसम जो है हमें देखने को मिलेगा। और मध्य प्रदेश में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी मौसम में बदलाव हमें देखने को मिल सकता है। और बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के कई जिलों में तापमान में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा और कई जगहों पर बारिश भी रिकॉर्ड की जाने वाली है। और भारतीय मौसम विभाग की माने तो दोस्तों जबलपुर, शहडोल संभाग में काफ़ी ज़्यादा बूंदाबूंदी हमें देखने को मिल सकती है। अगर आप मध्य प्रदेश में रहते तो कौन से जिले में रहते कमेंट करके जरूर बताना। और मैं आपको बता दोस्तों ग्वालियर, चंबल, सागर, भोपाल संभाग के द्वारा जो है कई जगहों पर जो है बारिश की संभावना जताई जा रही है। तो यह था दोस्तों मध्य प्रदेश का मौसम सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।